नवास्कार स्वागत्याप का हमारे अचार जागेंदर मिशाज चैनल पर हल्दी के डब्बे में आज ही चुपके से डाल दें यह एक चीज महालक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएंगी धन संपत्तिवा खुशियां दोस्तों आपके किचन में हल्दी तो होगी और जोतिस सास्तर में हल्दी का होना सबसे ज़्यादा शुबता पैदा करने वाली वस्त मानी गई है वैसे भी हल्दी हर एक चाहे आप बच्चों का वर्थदे भी मनाते हैं तो भी हल्दी का ठीका करते हैं बिवा होता है तो भी हल्दी और हल्दी को शुब और शगुन के तौर पर देखा जाता है। हल्दी आपके जीवन के हर छेतर में फाइदा देती है। चाहे वो आपका खाने पेने के चीज हो, आपकी बीमारी हो, आपका केजियर हो, तो हल्दी का प्रयोग आप करते ही हैं। हल्दी की टोटके से आपके जीवन में तरक्की के नए राष्टे भी खोलते हैं और इन टोटके को करने से जीवन की समस्त समस्याओं का समापन हो जाता है बिगड़े हुए काम बनने लग जाते हैं आज हम बात करेंगे आपके किचन में जो हल्दी है उस हल्दी के डब्बे म आखिर क्या रख दें क्या डाल दें कि आपका जीवन जीना शरल हो जाए माता लक्षमी कृपा बरसे जीवन की जो परेसानी है वो कम हो जाए तो देखे हर किसी के किचन में हल्दी तो होती है और आप जिरूर हल्दी के पाउडर को डब्बे में इस्टोर करके रखते होंगे चाहे वो कांच का हो प्लास्टिक का हो या फिर प्लास्टिक का नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है अगर प्लास्टिक का है तो भी कोई दिक्कत नहीं है आप रख सकते हैं हल्दी का संबंद कुंडली में देगुरू ब्रिहस्पत से है ब्रिहस्पत का मतलब होता है संतान सुक, बैवाहिक सुक, धन ग्यान विदेश की यात्राएं और शुक्षंबर्धी अगर आप हल्दी का दान करें तो कुंडली के गुरु ग्रह मजबूत होते हैं उनको मजबूत करने के लिए पीली हल्दी की गांट अगर आप पूजा स्थान पर रखते हैं और पूजा करते समय निमित रूप से रखते हैं तो आपका गुरु ग्रह कमजोर होकर भी आपको मजबूती परदान करता है या फिर आप हल्दी के गाठ अगर आप धारन करते हैं गले पर, तो आप यह जो साबोत वाली हल्दी के गाठ होती है यह धारन करें, तो ऐसा माना जाते हैं कि आपका बिवा भी जल्दी होता है और बैवाहिक जीवन की जो समझे हैं वो भी टेंसन खत्म होती है, केरे में बात करेंगे हल्दी के बारे में हल्दी के डिब्बे में चुपके से डाल दें यह एक चीज मालक्ष्मी दोनों हाथों से लुटाएंगी धन रोडपती भी हो जाएंगे करोडपती जी हां दोस्तों आज हम बात करेंगे हल्दी के बारे में हल्दी हम सभी के घरों में होती है खाने की सान किचन की सान होती है हल्दी हल्दी के विना अगर खाना बनाया जाए तो खाना रंग हीन यनि की बेस्वाद हो जाता है भारती खाने की जान होती है हल्दी हल्दी के विना ना तो खाना अच्छा लगता है ना ही कोई शुब और मांगलिक कार ही पूरे होते हैं हल्दी एक ऐसी चीज है जो नजर दोस्ट से तो बचाती है साथी साथ सुब और मंगल का प्रतीक भी होती है खाने के साथ साथ हल्दी स्वास्त के लिए भी बहुत लाबदैक होती है स्वास्त के साथ हल्दी का इस्किन प्रोड़क्ट में भी बहुत इस्तेमाल किया जाता है हल्दी के लेप लगाई जाते हैं चेहरे पर हल्दी को चेहरे से यनि के मेक अप किया जाता है इस्तेमाल किया जाता है बरबधू को भी हल्दी साधी से पहले लगाई जाती है जिससे उनके इश्कन संबंदी जो समस्या है वे भी दिर हो जाए साथी उन्हें किशी की नजर ना लगे हल्दी भगवान विश्मी जी को बहुत प्री होती है और हल्दी के प्रयोग से माता लक्ष्मी जी अति प्रसंद हो जाती है साथी यह माता लक्ष्मी जी को भी अतिदिक प्री है हल्दी के प्रयोग करने से माता लक्ष्मी दोड़ी दोड़ी चली आती है अगर यह प्रयोग आप यनि की हल्दी का प्रयोग करें किसी भी दिन तो विशेश लाब होता है माता लक्ष्मी जी को यह हल्दी का उपाय करने से बेहत जल्द परसंद हो जाती है और घर में शुक्षम्रद्धी आती है जोतिस सास्तर में हल्दी का होना सबसे ज़धा सुबता पैदा करने वाली वस्त मानी गई है वैसे भी हल्दी हर एक चाहे आप बच्चे का वर्थरे मनाते हों या टीका लगाते हों बिवा होता हो हल्दी को सुब और सगुन के तोर पर देखा जाता है हल्दी आपके किचन में तो होती है साथी आपके जीवन के हर छेत्र में फाइदा देती है चाहे वो आपके खाने पीने की चीजे हो बीमारिया हो, केजिर हो हल्दी का प्रियोग आप करते ही होंगे इसके उपाय भी करते होंगे तोने टोटके भी करते होंगे तरक्की के ने राष्टे इससे आपके खुलते हैं और इन टोटके को करने से जीवन के समस्त समस्याओं का समापन हो जाता है बिगड़े हुए कार बनने लग जाते हैं आपके किचन में हल्दी तो होगी ही उसमें आप हल्दी का डब्बा भी रखते हैं तो हल्दी के डब्बे में ऐसी क्या चीज़ डाल दें कि माता लक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएं धन संपत्य वक्वेर का खाजाना हल्दी के पाउडर का इस्तमाल आप इस्टोर करके रखते हैं डब्बे में चाहिए वो कांश का डिब्बा हो या फिर प्लास्टिक का डिब्बा हो कोई दिक्कत नहीं आप उसमें भी रख सकते हैं तो हल्दी जो होती है वो आपके कुंडली के ब्रिहस्पत ग्रह से जोड़ अगर पूजा करते समय आप ग्रुग्रह को मजबूत करना चाहते हैं तो हल्दी की गाठ जरूर गुरुवार के दिन धारण करें तो विशेश लाब होता है साबोत हल्दी की गाठ इस्टे भागवान स्रिकुष्ण जी के करपा बरश्ती है बैवाहिक जीवन में चल रहे तनाव से भी मुक्ति मिलती है बैवाहिक जीवन में अगर समस्या है केरियर में आपको सरलता से सफलता नहीं मिल पा रहे तो एक चुटकी हल्दी याप पानी में डाल कर नहाएं तो विवाह की जल्द योग बनते हैं और बैवाहिक जीवन काफी सुब रहता है हल्दी का बहुत से लोग यनि की पेंड भी लगाते हैं ये एक कंद फल वाले होते हैं आपके घर में नहीं लगाया तो कोई बात नहीं है लेकिन अगर लगाना चाहते तो लगा सकते हैं कच्ची हल्दी के बहुत सारे फाइदे होते हैं अगर हल्दी का तिलक आप निमित पर लगाएं कलाई पर लगाएं तो आपको चारो दिशाओं में मान समन की प्राप्ती होती है आज हम बात करेंगे आपके किचन में हल्दी का डबबा है उसमें क्या डाल दें देखिए वास्तु सास्तर के हिसाब से हल्दी का संबंद बहुत ज़्यदा महत्पूर्ण अप अपको अपको बाउन्टरी बाल में आप एक काम करें हल्दी का रेखा खीजदें इससे घर में नकरात्म कुर्जाओं प्रवेश नहीं करेंगी हर कोई स्वस्त रहेगा या फिर आपके पास बाउन्टरी बाल नहीं है तो आप अपने घर के मुक्ध दरवाजे पर स्वास् से भगवान सूर को एक लोटा जल में एक चुटकी अलदी डाल कर अरपित करें तो आपका बैवाहिक जीवन अच्छा रहता है और आप चाहते कि माता लक्ष्मी की कृपा भी बने तब रवीवार के दिन छोड़कर बांके की दिन आप सूर्थ भगवान को के निमित जल अ वीवार के दिन बाला तूलसी हरी भरी रहेगी और भगवान सूर के कृपा भी बरसेगी कई बार क्या होता है कि माता लक्ष्मी जी को आप प्रियाश करते हैं मनाने के लिए लेकिन लगता है जैसे वो आप से रूट गई है तब क्या करेंगे तब ऐसे में एक प्रयोक करे पानी अगर आमका पत्ता ना होते कि शिपुष के सहारे भी आप कर सकते हैं हल्दी के सुगंद से एक तो नकरात्व कर जैओं को भगा देती है और दोसरा घर में खुश्या लाती है धन बढ़ता है यस बढ़ता है और कई बार क्या होता है कि घर में खुश्या तो आती है लेकिन क्या होते कि आपके घर में बच्चे पढ़ाई लिखाई में कंजोर होते हैं तो उनके बैग में या पुष्टक में हल्दी की गाठ रख दे साबूत तो उनकी पढ़ाई में मल लगेगा या फिर उनके जेम में रखकर भेजे तो उसमें भी सिक्षा में सुधार होगा हल्दी एक देवी गुड होते हैं इसमें दिब शक्तिया होती है ये एक बिल्कुल भगवान का आशिरवाद ले होए रहती है आपने देखा हुए कि बिवाग के समय बरवधू को हल्दी अरफित की जाती है तमाम तरह के परेसानियों से बाधाव से बचने के लिए और खा जनारात के समय एक कागज के कागज में हल्दी रख दें और अपनी पूडिया बना ले और पूडियों को अपने तक्ये के नीचे रख दें और फिर आप सो जाए सुबह उठिये और इस तरह से आप एक तालिस दिन तक लगातार करिए और एक तालिसमें दिन इस हल्दी की जो पूडिया अपने बना कर यह नी तकिये के नीचे रखी है इसे आप बैतुए जल्वें बिसर्जित कर दें तो आपको बैवाहिक जीवन अतियुत्तम रहता है बैवाहिक जीवन में सुक प्राप्त होता है दोस्तों अगर नजर दोस्त बहुत लग जाता है या किसी की बुरी नजर आपको बार-बार परिशान कर रही हो तो आप अपने घर के मुख दरवाजे पर स्वास्तिक जरूर बनाई यह से घर में निगविटी प्रवेश्ट नहीं करेगी अब हम बात करेंगे आपके किचन में जो हल्दी का डिब्बा है चुकि हमने टोपिक रखा है कि हल्दी के डब्बे में क्या इसी चीश डाल दें कि माता लक्षमी दोनों हाथों से बरसाएं धन संपत्व कुवेर का खजाना आतो दोस्तों हल्दी का डिब्बा कभी भी पहली बात तो खाली मत रखिये उसे जरूर आप आधे से उपर ही रखिये कोशिश करिए कि वो आ पर आधा हैं परेसान करें तो पांच-छे साबुत लाल मिर्च डाल दें तो घर से नकरात्म को रजय समाप्त हो जाएगी मातालक्षमी कृपा बरसेगी अगर आपको धन प्राप्ति की कामना है मनो कामना है ब्यापार और नोकरी में बर्दी चाहिए तो आपको हल्दी के दब्बे में लांग और इलाइची आपको दो दो लांग दो इलाइची डाल दें तो मातालक्षमी कृपा बरसेगी या फिर हल्दी के डब्बे में एक रुपए का सिक्का डाल दें और जब हल्दी निकालें अगर यह सिक्का वापस आजाए तो फिर वापस इसमें भर दे एक रुपए के सिक्का भी हल्दी के डब्बे में रख दें तो माता लक्ष्मी कृपा वर्सेगी हल्दी के डब्बे में कुछ रखे या ना रखे आप माता लक्ष्मी को परसंद करने के लिए आप यानि कि इसमें धनिया 10 या 11 मात्रा में साबोत धनिया रख दें तो मातालक्षमी दोनों हाथों से बरसाएंगे धन संपत वक्वेर का खाजाना तो हल्दी के डब्बे में ये चीजे जरूर डाल दें खासकर अलाओं के इलाइची डाल दें या फिर एक सुपाड़ी डाल दें इससे भी मातालक्षमी कृपा बरसेगी मातालक्षमी कृपा से आपके घर में धने धान में बरकत होगी या फिर आप केसर के कुछ पंखोडिया डाल दें या फिर आप मीठी जैसे कि आप मिस्तरी के पांच दाने डाल दें तो मातल लक्ष्मी कृपा बर्षे की दोस्तों हल्दी के डब्बे में आपको इन में से कोई भी चीट डाल दें तो मातल लक्ष्मी कृपा बर्षे की दोस्तों कमेंट में लिए कि जए मालक्ष्मी साथ वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें जैमा लक्षमी